Hey guys, welcome to our channel join M N S Academy. आज के वीडियो में हम मॉक टेस्ट करने वाले हैं फिफ्टी एम सी क्यूज़ का। सो, जो ये फिफ्टी क्वेश्चंस है ये इस बार मैंने दिसंबर और जनवरी मंथ के लिए है। Okay, December and Jan month के। इससे पहले मैंने आपको कौन सा करवाया था? अगस्त से करवाया था। अभी हमारा जान तक कंप्लीट हो जाएगा। जो नेक्स्ट वीडियो मैं प्रोवाइड करूँगी उसमें फेब्रुवरी और जनवरी का मिक्स रहेगा। अगर आपको अगस्त से पहले का चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता दो कि हाँ मुझे अगस्त से पहले का भी चाहिए हम लोगों को, तो मैं आपको वो वीडियो भी प्रोवाइड कर दूँगी। बेसिकली आपको करना तो एक पूरे साल का रहता है। तो अभी मैंने अगस्त से जनवरी तक तो करवा दिया, अभी टाइम मिलेगा तो मैं और वीडियो आपको दे दूँगी। ओके, स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, who authored the book the light of Asia, the poem that define the Buddha. ये एक बुक है the light of Asia, ये बुक किसने लिखी है? कुंवर नटवर सिंह, जयराम रमेश, चिन्मय तंबे, चंद्रकांत लहरिया या तमाल बंदोपाध्याय। तो ये बुक लिखी है जयराम रमेश ने। अगला है, Union Cabinet has approved post matric scholarship scheme worth fifty nine thousand crore for students belonging to dash on December twenty twenty. तो यूनियन कैबिनेट जो है उन्होंने अप्रूव किया है post matric scholarship scheme. Matric क्या होता है? टेंथ क्लास, तो पोस्ट मैट्रिक होगा टेंथ के बाद। एक स्कीम है और ये स्कीम किसके लिए है हमें वो बताना है, किस टाइप के बच्चों के लिए है। Economically weaker section, scheduled tribes, scheduled caste, only one and two या all one and two three. तो ये है सिर्फ शेड्यूल कास्ट वाले बच्चों के लिए, ठीक है। तो इतने तक का बजट रखा है, ये नहीं एक ही बच्चों को इतना नहीं देंगे, उसमें से हर बच्चे को थोड़ा थोड़ा मिलेगा, जो भी जिसके भी मार्क्स अच्छे आए होंगे। स्कॉलरशिप तो ऐसी मिलती है ना। अगला है, Union Cabinet chaired by P M Narendra Modi recently approved the sign of India revised air services agreement with dash. किसके साथ हमारे जो एयर सर्विसेज एग्रीमेंट थे उसको रिवाइज्ड किया है और पीएम मोदी जो हैं उन्होंने इसको साइन किया है। तो Bangladesh and Myanmar, China and U S A, Philippines and Afghanistan, Malaysia and Singapore, U S A या ब्राज़ील। तो ये किया है फिलीपींस एंड अफगानिस्तान के साथ। अगला है, which organisation jointly developed medium range surface to surface missile along with the Defence Research and Development Organisation to conduct India's first army variant of test. किस ऑर्गेनाइजेशन ने इंडिया के साथ मिलके जॉइंटली एक medium range surface to air, मतलब सरफेस से वो एयर पे जाएगा। जैसे उस दिन भी मैंने बताया था एक सरफेस टू सरफेस होता है जो सरफेस से सरफेस पे जाएगा, एक सरफेस टू एयर होता है, इस टाइप की अलग अलग मिसाइल होती है, ठीक है। तो ये डिफेंस जो डी आर डी ओ है उसके साथ मिलके बनाया, तो हमें उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम बताना है।
एक तो डी आर डी ओ है, दूसरा कौन है? Israel Aerospace Industries, Boeing, Hindustan Aeronautics, Rafael Advance Defence System या C S I R National Aerospace Laboratory. तो ये क्या है? इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ ने। तो डी आर डी ओ ने और इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्री ने, इन दोनों ने मिलकर बनाया ये। अगला है which among the following sites was recently recognized by Ministry of Environment, Forest and Climate Change to become India's forty second Ramsar site on December. ये मैंने आपको जो वीकली करंट अफेयर मैं करवाती हूँ उसमें भी बताया था, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो क्वेश्चन में पूछा है कि Ministry of Environment and Forest and Climate Change जो है इनकी तरफ से किस साइट को अभी रिसेंटली रिकॉग्नाइज किया है और वो एक फोर्टी सेकेंड हमारा रामसर साइट बना है। सारे रामसर साइट्स इंपॉर्टेंट है और जो अभी रिसेंटली ऐड हुआ है वो तो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट है। साइट के नाम पूछी है, क्या है? Chandratal, Vembanad Kol wetland, Chilika lake, Tso Kar wetland या सुंदरबन वेटलैंड। तो ये है टोसोकार वेटलैंड। अगला है which country signed a memorandum of cooperation with India's Minister of Steel for mutual cooperation in steel production. तो स्टील प्रोडक्शन के लिए एक म्यूचुअल कॉपरेशन एग्रीमेंट साइन हुई है इंडिया के जो मिनिस्ट्री ऑफ स्टील हैं उनके साथ। तो ये कौन सी कंट्री ने किया है? China, France, U S A, Australia या जापान। तो ये जापान ने किया है। अगला है when was National Good Governance Day observed annually. ये भी मैंने आपको डेट एंड थीम में करवाया था, ठीक है। ये जो डे है ये किसके लिए मनाया जाता है, किसके वजह से मनाया जाता है, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। तो ये डे कब होता है? ट्वेंटी फाइव दिसंबर को, ठीक है। पर ये किसकी वजह से बनाते हैं वो आप मुझे कमेंट करके बताओगे। अगला है where did P M Narendra Modi virtually launch India's first driverless operated train. पहली driverless operated train P M Narendra Modi ने वर्चुअली कहाँ पे लॉन्च किया है? Kolkata Metro Rail Corporation, Kochi Metro Rail Limited, Delhi Metro Rail Corporation, Mumbai Metro Rail Corporation Limited या Chennai Metro Rail Corporation Rail Limited sorry. तो ये की गई है दिल्ली में, दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन यहाँ पे लॉन्च की गई है पहली इंडिया की ड्राइवरलेस ट्रेन। नेक्स्ट है which scheme was launched by P M Narendra Modi in Jammu Kashmir covering all its residents on December twenty twenty. तो पीएम नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर में एक स्कीम लॉन्च की थी, ठीक है, हेल्थ से रिलेटेड थी ये। इसमें जम्मू कश्मीर के रेजिडेंट को ऐड किया था, ये सारे जितने भी थे वो इस स्कीम के अंडर आ रहे थे।
तो उस स्कीम का हमसे नाम पूछा है। P M Svanidhi scheme, P M Garib Kalyan Rozgar Abhiyan, Svamitva Yojana, P M J A Y Sehat health insurance scheme या P M formalisation of micro food entrepreneur schemes. तो ये थी P M J A Y Sehat health insurance scheme. तो जो पूरे इंडिया में इसी टाइप की एक स्कीम थी जिसका नाम था आयुष्मान भारत, ठीक है। ये जम्मू कश्मीर में तब नहीं लॉन्च हो पाई थी, इसकी वजह से जम्मू कश्मीर के लोगों को कवर करने के लिए इस हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम में, तो इसी के लिए उसका एक न्यू रिवाइज्ड वर्जन वहाँ पे लॉन्च किया गया, ठीक है। अब आप मुझे कमेंट करके बताओ कि पीएम स्वनिधि स्कीम क्या है। ये अभी एग्जाम में आया हुआ है एक, इसलिए मैं पूछ रही हूँ। आप इसको खोजो कि ये क्या है और आप मुझे इसको कमेंट करके बताओगे। नेक्स्ट है who won the Sir Garfield Sobers award for I C C male cricket of the decade at I C C award of the decade. ये एक डेकेड का अवार्ड था, मतलब टू थाउजेंड इलेवन से लेकर टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी की परफॉर्मेंस चेक की गई थी। ये किस मेल क्रिकेटर को मिला है ये हमसे पूछा है। M S Dhoni, Kane Williamson, Virat Kohli, Ben Stokes या स्टीव स्मिथ। तो ये मिला है विराट कोहली को। अगला है who received scientist of the year award twenty eighteen by D R D O. तो ये देखो ट्वेंटी एटीन का अवार्ड ट्वेंटी ट्वेंटी में मिला है, इसलिए ये क्वेश्चन यहाँ पे आया है, ठीक है। Scientist of the year award twenty eighteen किसको मिला है? हेमंत कुमार पांडे, टेसी थॉमस, सुधीर कामत, प्रवीण के मेहता या समीर वी कामत। तो ये मिला है कुमार सॉरी हेमंत कुमार पांडे को। अब हेमंत कुमार पांडे को क्यों मिला है ये आप ज़रा मुझे चेक करके बताना, क्योंकि ये मैंने चीज़ कवर की थी अपने वीकली करंट अफेयर सेशन में, मैंने आपको बताया था इनको क्यों मिला है। अगर आपने देखा होगा तो आपको पता होगा, अगर नहीं देखा है तो आप मुझे चेक करके बताओगे, ठीक है। अगला है which country recently launched a new remote sensing satellite Yaogan three three R on December. तो किस कंट्री ने लॉन्च की है ये पूछा हमसे, जापान, इसराइल, यू एस ए, फ्रांस या चाइना। तो ये किया है चाइना ने लॉन्च, ठीक है। क्या है ये? Remote sensing satellite. Next है which is India's first city to have fulfil hundred percent of its energy need during the day with solar energy. India की कौन सी पहली ऐसी सिटी बन गई है जो दिन के टाइम पे जितनी भी एनर्जी यूज़ होती है वो सोलर एनर्जी से यूज़ करते हैं। जैसे पंखा चल रहा है दिन में मान लो, या मशीन चल रही है, कुछ भी चल रहा है, तो वो सब जो दिन के टाइम पे वो लोग सोलर एनर्जी से यूज़ करते हैं। तो ये कौन सी सिटी है ये पूछा है। पुडुचेरी, पणजी, दीव, न्यू दिल्ली या चंडीगढ़। तो ये है दीव। दीव क्या दमन एंड दीव वाला है ना, वही है ये दीव, ठीक है।
अगला है which bank become the first collaborate with Google Pay to issue FASTag through unified payment interface on its payment app. अभी देखो यूपीआई, यूपीआई कितना चल रहा है ना हर जगह, मतलब बहुत सारे कितने सारे U P I payment method launch होते जा रहे हैं। तो ये आ सकता है फुल फॉर्म में कि यूपीआई का फुल फॉर्म क्या है, तो क्या है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। फास्टैग का फुल फॉर्म पूछा था मैंने आप लोगों से जब मैंने टेलीग्राम पे क्विज लिया था, है ना। तो हमसे ये बोला है कि किस बैंक ने इनके साथ कोलैबोरेट किया है गूगल पे के साथ कि जो फास्टैग है वो जल्दी हो जाए। I C I C I bank, State Bank, Canara bank, H D F C bank या यूसीओ बैंक। तो ये किया है आई सी आई सी आई बैंक ने। अगला है where was India's highest meteorological centre recently inaugurated by Minister of Earth Science Harshvardhan. तो Ministry of Earth and Science ये भी हर्षवर्धन ही है, ठीक है। तो इन्होंने इंडिया का सबसे हाईएस्ट मेट्रोलॉजिकल सेंटर इनॉग्रेट किया है। ये कहाँ पे है ये पूछा है। ये जो मेट्रोलॉजिकल सेंटर है वो कौन सी जगह पे है? शिलोंग मेघालय, ईटानगर अरुणाचल प्रदेश, ऊटी तमिलनाडु, लेह लद्दाख, दार्जिलिंग वेस्ट बंगाल। तो ये है लेह लद्दाख में। Next one is where was India's first pollinator park inaugurated. कहाँ पे हुआ है, जगह का नाम पूछा है दोबारा। रामनगर उत्तराखंड, कोल्हापुर महाराष्ट्र, हल्द्वानी उत्तराखंड, भिवंडी महाराष्ट्र या थंजावुर तमिलनाडु। तो ये हुआ है हल्द्वानी उत्तराखंड में। Next is which was Myanmar's Navy's first and only submarine that was handed over by India under its Sagar initiative. तो सागर इनिशिएटिव जो इंडिया का चल रहा था, इंडिया ने अभी अपनी एक सबमरीन हैंड ओवर की है म्यांमार नेवी को। तो ये म्यांमार की फर्स्ट एंड ओनली सबमरीन है। तो ये सबमरीन का हमसे नाम पूछा है। I N S Kalvari, I N S Shishumar, I N S Arighaat, I N S Arihant, I N S Sindhuvari. तो ये है I N S Sindhuvari, ये बांग्लादेश सॉरी म्यांमार को दे दिया है, ठीक है, सागर इनिशिएटिव के थ्रू। अगला है which is India's first of its kind digital platform for ocean data management that was virtually launched by Ministry of Earth Science Harshvardhan. तो इंडिया का पहला एक डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाया गया है ओशन डाटा को मैनेजमेंट करने के लिए। ओशन का भी बहुत चीज़ होता है ना, जैसे हमें उसकी हाइट वगैरह और, और पानी का स्तर कैसा है, जैसे कभी तूफान वगैरह आती है तो वहाँ पे ये सब चीज़ें चेक करनी पड़ती है। तो इसके लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाया है जिसको वर्चुअली लॉन्च किया है Minister of Earth Science Harshvardhan ने। उस प्लेटफॉर्म को हमसे नाम पूछा है क्या है, ठीक है। Blue India, ocean e referral, ocean e health, ocean data manager या डिजिटल ओशन। तो इसका नाम है digital ocean.
Next is which country virtually participated in first trilateral working group meeting to discuss the joint use of Chabahar port in Iran. तो ईरान में एक चबार पोर्ट है, इसका यूज़ कैसे होगा, इसके लिए एक मीटिंग रखी गई जिसमें तीन ग्रुप्स थे। तो कौन से तीन ग्रुप्स थे ये बोला है, कौन सी तीन कंट्री थी, ठीक है। India Iran China, India China Afghanistan, Pakistan China Iran, Afghanistan Russia India, India Iran Uzbekistan. देखो दो में तो ईरान है ही नहीं, तो उसको तो ऐसे ही रूल आउट कर दिया करो। ऐसे कुछ ऑप्शंस आए ना, कभी कभी आ जाता है ऐसे, तो उसको रूल आउट करके फिर बाद में अगर नहीं समझ आया तो भी कर सकते हो। और एम एन एस में तो मैंने कितने बार बोला है, हमारे पास ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि यहाँ पे कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, तो हमें सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट करने चाहिए। तो ये किया है इंडिया, ईरान एंड उज़्बेकिस्तान ने। इन तीनों की एक ट्राइलैटरल मीटिंग हुई थी और इस एक पोर्ट को कैसे यूज़ करेंगे जॉइंटली सब कोई, उस पर डिस्कशन हुआ था। नेक्स्ट है where was Losar a new year festival celebrated every year. एक लोसर करके एक फेस्टिवल है, ये न्यू ईयर फेस्टिवल है, ये कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? जम्मू एंड कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर या लद्दाख। तो ये लद्दाख में किया जाता है। नेक्स्ट है what is the name of digital payment app launched by Department of Post and India Post Payment Bank. तो डिजिटल पेमेंट बैंक एक लॉन्च किया गया है डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के द्वारा और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के द्वारा। उसका नाम क्या है? डिजिटल वॉलेट, डाक पे, पेयू मनी, पेज ऐप या एम रूपी। तो इसका नाम है डाक पे। एंड ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन लग रहा है। अगला है which Indian entrepreneur become one of seven recipient of Young Championship of Earth twenty twenty prize that was announced by United Nation Environmental Programme. तो बोला है इंडिया का कौन सा एंटरप्रेन्योर है जो सेवेंथ रेसिपेंट बन चुका है यंग चैम्पियंस ऑफ अर्थ का। ठीक है, ये ट्वेंटी ट्वेंटी का प्राइस था, ये अनाउंस किया गया है यू एन ई पी के तरफ से। विद्युत मोहन, तिलक मेहता, दीपांजलि दलमिया, रितेश अग्रवाल, संजय कुमारन। तो ये मिला है विद्युत मोहन को। अगला है what is India's rank in sixth human freedom index twenty twenty, a global measurement of personal, civil and economic freedom, report released by Cato Institute of United State, Fraser Institute of Canada. तो देखो रिपोर्ट कौन निकाला है, इस ये रिपोर्ट को निकाला है यूनाइटेड स्टेट ने और कनाडा ने मिलके। ठीक है, रिपोर्ट का नाम है ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स। इसमें हमसे पूछा है इंडिया की रैंकिंग क्या है, तो इंडिया की रैंकिंग इसमें आई है one hundred and eleven. Two thousand nineteen में इंडिया की रैंकिंग क्या थी, कोई मुझे बता सकता है नीचे? टू थाउजेंड नाइनटीन में इंडिया की रैंकिंग क्या थी आप मेरे को ये बताना। ये इसका सिक्स्थ एडिशन था। ठीक है, अगला है who was recently honoured with the Legion of Merit degree chief commander by U S President Donald Trump on December twenty twenty. तो ये लीजन ऑफ मेरिट एक ऑनर है, ये एक जो डिग्री है as a chief commander type की डिग्री है, ठीक है। ये यू एस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने दी है। किसको दी है इंडिया में, ये पूछा है। राजनाथ सिंह को, करमबीर सिंह को, नरेंद्र मोदी को, बिपिन रावत को या मेजर मुकुंद नरवाने को। तो आपको लगेगा कि चीफ कमांडर टाइप की डिग्री है तो इन सब में से कोई हो सकता है, लेकिन नहीं, ये किसको मिला है? नरेंद्र मोदी को, ठीक है, याद रखना ये। अगला है who is appointed as inaugural C E O of W H O Foundation. Who क्या है? World health organisation. Options है इंदिरा, बॉब, जेमी, चंद्रा, अनिल। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन फिफ्थ, अनिल सोनी, ठीक है। ये इनको अपॉइंट किया गया था as a inaugural C E O. Next is Forbes hundred influential women twenty twenty ranked Nirmala Sitharaman at dash position. तो इसमें निर्मला सीतारामन जो है इंडिया की, ये क्या है? फाइनेंस मिनिस्टर है ना। तो इनकी रैंक पूछी है कि कितनी आई है टोटल हंड्रेड में से, तो इनकी रैंक दी गई है फोर्टी वन और ये थी ट्वेंटी ट्वेंटी की लिस्ट। ट्वेंटी नाइनटीन में भी इनकी रैंक आई थी। ट्वेंटी नाइनटीन में इनकी रैंक क्या थी वो आप मुझे बताओ कमेंट करके। वैसे आएगा तो नहीं एग्जाम में, एग्जाम में आपको ट्वेंटी ट्वेंटी का ही पढ़ना पड़ेगा और ट्वेंटी वन का अभी रिलीज़ नहीं हुआ है। क्या रैंक थी? Forty one. फर्स्ट पे कौन है चलो ये बताओ, ये जो four hundred influential women list है इस पर फर्स्ट पे कौन है? नेक्स्ट है which event will make its debut at twenty twenty four Summer Olympic in Paris. तो जो समर ओलंपिक होंगे पेरिस में ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में, इसमें कौन सा इवेंट अपना डेब्यू करेगा? डेब्यू मतलब पहली बार ये इवेंट वहाँ पे देखा जाएगा या होगा। Surfing, cricket, sports climbing, skates boarding या ब्रेक डांसिंग। तो ये जो ब्रेक डांसिंग है या ब्रेकिंग, उसको ब्रेकिंग बोला गया है ब्रेक डांसिंग को। तो ये एक इवेंट नया देखा जाएगा ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में। तो जो ब्रेक डांसिंग करते हैं या जो ब्रेकिंग करते हैं वो भी अब समर ओलंपिक्स जो होंगे उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगला है what is the name of mobile app launched by Ministry of Health and Family Welfare for real time monitoring of COVID nineteen vaccine delivery. तो हमसे पूछा है मोबाइल ऐप का नाम बताना है जो Ministry of Health and Family Welfare ने लॉन्च किया है। ये क्यों लॉन्च किया है? जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की डिलीवरी है उसको रियल टाइम मॉनिटर करने के लिए, ठीक है। नाम क्या है? Covid safe, corona tracker, CoWIN, beat Covid या कोरोना वॉर्न। तो इसका नाम है कोविन।
नेक्स्ट है on December twenty twenty Union Cabinet chaired by P M Narendra Modi approved wireless internet hotspot service project P M WANI. What A stands in P M WANI या P M W A N I. तो ये जो P M W A N I है इसमें ए जो है ये किसके लिए स्टैंड करता है, हमसे ये पूछा है। अडेप्टिव, एक्वायर्ड, एक्सेप्ट, एसेस या अराइव्ड। तो ये है एसेस के लिए। अगर इसका मैं पूरा फुल फॉर्म बोलूँ तो है public wifi access network interface, ठीक है, वाईफाई एसेस नेटवर्क इंटरफेस, ये है इसका पूरा फुल फॉर्म। नेक्स्ट है on which of his novel Rajkamal Jha won the third edition of Rabindranath Tagore Literacy Prize twenty twenty. किस नॉवल के लिए राजकमल झा जो हैं उनको थर्ड एडिशन जो है रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेसी प्राइज़ का मिला है? The Blue Bird Bedspread, the City and the Sea, She Will Build Him a City, If You Are Afraid of Height, a Suitable Boy. तो जो उनकी नॉवल है वो है the City and the Sea a novel, इसके लिए, इस बुक के लिए उनको ये अवार्ड मिला है। अगला है which organisation release the book Putting Farmers First. किस ऑर्गेनाइजेशन ने ये रिलीज़ किया है? Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution, Ministry of AYUSH, Ministry of Information and Broadcasting, Ministry of Agriculture and Farmer Welfare, Ministry of Environment, Forest and Climate Change. तो इसका करेक्ट आंसर है Ministry for of Information and Broadcasting, इन्होंने ये रिलीज़ किया है। आपको अभी देखो अगर ऐसा आ जाता फार्मर्स दिया हुआ है, आपको लगेगा कोई एग्रीकल्चर या फार्मर वेलफेयर वाले जो होंगे उन्होंने किया होगा, लेकिन ये किसने किया है? Ministry of Information and Broadcasting ने। Next one is when was United Nation International Universal Health Coverage Day twenty twenty is observed with the theme of health for all protect everyone. ये इस साल का थीम था, ट्वेंटी ट्वेंटी का ये थीम था हेल्थ डे का। सो ये डे कब आता है? Ten December, twelve December, fifteen December, thirty November या ट्वेंटी नाइन नवंबर। तो ये होता है ट्वेल्व दिसंबर को। अगला है where has the first of its kind organ donor memorial has been inaugurated virtually in the country on the occasion of eleventh National Organ Donation Day. अब आप मुझे ये बताओ ऑर्गन डोनेशन डे कब सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है, ये कहाँ पे इनॉग्रेट हुआ है? ये तो राजस्थान में हुआ है, ठीक है। ऑर्गन डोनेट करना एक बहुत ही अच्छी बात है, अच्छी बात उनके लिए जिनका मतलब कुछ एक्सीडेंट वगैरह हो गया और उनके ऑर्गन अभी भी सही सलामत है। अब आप अपने ऑर्गन जाके मत डोनेट करने लग जाना। जैसे किसी को कुछ हो जाता है एक्सीडेंट वगैरह, फिर भी उनके ऑर्गन्स जो है वो अभी सही सलामत है, तो अगर वो लोग डोनेट करें तो वो एक अच्छी बात है, ठीक है, उनके ऑर्गन से किसी और को एक लाइफ मिल जाएगी।
और ये एक मेमोरियल बनाया गया है राजस्थान में। ये डे कब सेलिब्रेट करते हैं आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। अगला है India's men's football team has been ranked at which place as per FIFA. FIFA जो है Federation Internationale de Football Association, इसके हिसाब से इंडिया की जो फुटबॉल टीम है वो कौन से पोजीशन पे रैंक करती है? तो काफ़ी नीचे है वो, हंड्रेड एंड फोर्थ पोजीशन पे इनके अकॉर्डिंग इंडिया की फुटबॉल टीम रैंक करती है। फर्स्ट पोजीशन पे कौन है आप बताओगे? फर्स्ट पोजीशन पे कौन है? काफ़ी इजी है, फर्स्ट पोजीशन पे कौन होगा गेस भी कर सकते हो आप। नेक्स्ट है which state government tourism development organize the ninth edition of International Sand Art Festival at Chandrabhaga Beach. ये इसका थर्टी फर्स्ट था। कोणार्क डांस फेस्टिवल भी होता है यहाँ पे और इन लोगों ने कोविड नाइन्टीन का प्रोटोकॉल भी फॉलो किया था। ये भी मैंने कवर किया था वीकली करंट अफेयर में। तो ये किस गवर्नमेंट ने किया है? तेलंगाना, उड़ीसा, झारखंड, गोवा या आंध्र प्रदेश। तो ये किया है उड़ीसा गवर्नमेंट ने। यहाँ पे सैंड आर्ट फेस्टिवल और एक कोणार्क डांस फेस्टिवल होता है। कोणार्क टेम्पल कहाँ है अगर वो भी आपको पता होता तो आप ये इसका आंसर कर देते। अगला है which state is all set to establish sixth national park, the Raimona National Park in Ripu reserved forest. तो कौन सा स्टेट है जो एक और नेशनल पार्क लॉन्च कर रहा है? उस नेशनल पार्क का नाम है रायमोना नेशनल पार्क। मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, आसाम, वेस्ट बंगाल। ये कौन कर रहा है? आसाम कर रहा है। नेक्स्ट है what was the theme of sixth BRICS Youth Summit twenty twenty opening ceremony held in Russia. तो हमसे पूछा है कि थीम क्या था सिक्स्थ ब्रिक्स यूथ समिट का, ठीक है। Radical economical transformation, BRICS challenge of time for young people, social emotional skill, importance of soft skill, youth as a bridge for entrance, BRICS exchange, BRICS and pandemic. तो इसकी थीम थी BRICS challenge of the time for youth people. BRICS की फुल फॉर्म क्या है? मैं काफ़ी टाइम बता चुकी हूँ ब्रिक्स की फुल फॉर्म क्या है और ये इंपॉर्टेंट भी है। ब्रिक्स समिट कहाँ पे हुआ था ये भी आता है। ब्रिक्स समिट की थीम क्या थी, कौन सा एडिशन था, ऐसे क्वेश्चंस आ चुके हैं। तो सिक्स्थ एडिशन था ये यूथ समिट का, ये भी याद रखना है, ठीक है। यूथ समिट का ये सिक्स्थ एडिशन था, हुआ रशिया में था। अगला है what is India's rank in sixth financial secretary index twenty twenty. India की रैंक थी फोर्टी सेवन। ये क्वेश्चन कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप स्किप भी कर सकते हो।
Next is which bank has launched the overdraft scheme Krishi for benefit of farmers. Scheme Krishi नाम की लॉन्च की गई है, ये ओवरड्राफ्ट है अभी फार्मर की बेनिफिट्स के लिए। Karnataka Vikas Grameen bank, Chaitanya Godavari Grameen bank, Baroda Rajasthan Krishiyat Grameen bank, Arunachal Pradesh rural bank या बिहार ग्रामीण बैंक। तो ये किया है कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक ने। ठीक है, ये बैंक ने लॉन्च किया है बेसिकली, गवर्नमेंट ने नहीं किया। अगला है New Space India Limited N S I L, Department of Space D O S has signed a pact with which private firm to launch India's first private remote sensing satellite on ISRO P S L V in twenty twenty one. तो हमसे क्वेश्चन में पूछा है कि जो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड है और डिपार्टमेंट ऑफ साइंस है, स्पेस है सॉरी, इन्होंने कौन सी प्राइवेट फर्म के साथ एक साइन पैक्ट किया है क्या लॉन्च करने के लिए? Remote sensing satellite. SpaceX, Sierra Nevada, Virgin Galactic, Bigelow Aerospace या पिक्सल स्पेस। तो ये किया है पिक्सल स्पेस के साथ। Okay, next question is who become the youngest athlete ever to be named as world athlete of year recently in twenty twenty. तो वर्ल्ड एथलीट ईयर किसे बोला गया है और ये सबसे यंगेस्ट एथलीट है जिनको ये अवार्ड या नाम मिला है एक तरीके से। Mondo Duplantis, Yulimar Rojas, Sifan Hassan, Angelica या रेनॉल्ड। तो ये है मोंडो डुप्लांटिस। आपको ये नाम अच्छे से याद कर लेना है बिल्कुल, क्योंकि जो पिछले बार स्विमर थे माइकल फिलिप्स, उनके बारे में काफ़ी सारे क्वेश्चन आए थे क्योंकि बहुत ही यूनिक सा काम किया था, है ना। उनको तेईस मेडल्स मिले थे ओलंपिक में। इसी तरीके से अभी ये यंगेस्ट एथलीट बने हैं और जिनको ये world athlete of the year का अवार्ड मिला है, तो ये भी आ सकता है। Next is what was the theme of fifteenth India Digital Summit twenty twenty one virtually organized by Internet and Mobile Association of India in January. तो हमसे पूछा है थीम क्या थी जो fifteenth India India digital summit हुई थी। Atmanirbhar Bharat, start of new decade, enabling the new normal, digital India success to excellence, emerging enterprise technology, innovation green model for profitable and sustainability. तो जैसा मैंने पहले बोला काफ़ी सारी चीज़ों का आत्मनिर्भर से था, तो इसका भी वही है, Atmanirbhar Bharat, start of a new decade. Next है when was the Parakram Diwas celebrated? Very important question. First time celebrate किया गया है, किन के लिए सेलिब्रेट किया गया है वो भी इम्पॉर्टेंट है। तो ये फर्स्ट टाइम किया गया था, किया गया है ट्वेंटी थ्री जनवरी को। किसके लिए किया गया है? सुभाष चंद्र बोस जी के लिए, नेताजी के लिए। ये ऑलरेडी कवर कर चुकी हूँ मैं डेज एंड थीम्स में भी और जो मैंने वीकली करंट अफेयर्स करवाए हैं उसमें भी।
अगला है recently in January twenty twenty one Home Minister Amit Shah launch dash scheme providing full benefits to A P P M J to the personnel and dependent of army wings. पहले ये A P sorry A B P M J A Y जो है ये क्या है? आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। ठीक है, ए बी से है आयुष्मान भारत, पी एम से है प्रधानमंत्री, जे ए वाई से है जन आरोग्य योजना। तो ये किसके लिए लॉन्च की गई है? तो ये एक ऑलरेडी स्कीम थी, इसी तरीके की एक सिमिलर स्कीम लॉन्च की गई है personnels and dependent of army wing के लिए। उस स्कीम का नाम हमें बताना है। Ayushman C A P F, Ayushman N S G, Jan Arogya B S F, Jan Arogya I T B P या आयुष्मान आर पी एफ। तो इसका नाम है आयुष्मान सी ए पी एफ। ठीक है, इस स्कीम का नाम है Ayushman C A P F. Next है where was the fifty first International Film Festival of India held. तो fifty first International Film Festival कहाँ हुई थी इंडिया में? मुंबई महाराष्ट्र, जयपुर राजस्थान, पणजी गोवा, कोची केरला, उदयपुर राजस्थान। तो ये हुई थी पणजी गोवा में। ज़्यादातर जो फिल्म फेस्टिवल्स होते हैं वो ज़्यादातर गोवा में ही होते हैं। ठीक है, next is which Golden Peacock Award in the fifty first I F F I award. तो ये जो fifty first I F F I award हुआ था इसमें किस मूवी को गोल्डन पीकॉक अवार्ड मिला है? Parasite, the Irishman, Joker, Into the Darkness या आर्टिकल फिफ्टीन। तो मिला है into the darkness. Next है which in country participate with India Air Force in the first bilateral exercise exercise Desert Knight twenty one held at Jodhpur. तो ये पहली बार हुआ था, ये एक एयर एक्सरसाइज है। ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में ये लिखते हैं E X D K twenty one और इसका नाम है exercise Desert Knight twenty one. Twenty one क्यों लिखा है? क्योंकि ट्वेंटी वन में हुआ है। इंडिया के साथ कौन सी कंट्री ने पार्टिसिपेट किया ये बताना है हमें। ऑस्ट्रेलिया, जापान, फ्रांस, रशिया या यू एस ए। तो फ्रांस ने किया है। फ्रांस और इंडिया इन दोनों का एयर एक्सरसाइज नाम क्या है? मिलिट्री एक्सरसाइज काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए मैं इस क्वेश्चन पे आपको इतना बोल रही हूँ। Exercise Desert Knight twenty one. Next है who become first female fighter jet pilot to be participate in Indian Air Force tableaux in Republic Day. तो जो झांपी होती है, झांपियाँ रिपब्लिक डे पे, ठीक है, तो उसमें इंडियन एयरफोर्स ने पार्टिसिपेट किया था। तो कौन सी पहली फीमेल फाइटर जो है उन्होंने इसमें पार्ट लिया था? भावना कंत, मोहना सिंह, अवनी चतुर्वेदी, गुंजन सक्सेना या शिवांगी। तो अभी गुंजन सक्सेना मूवी आई थी, वो सोच के ये मत कराना, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, इसके चांसेस हैं आने के। ठीक है, तो ये थी, इनका नाम था भावना कंत।
Next is which countries tri service forces contingent participate in India's seventy two Republic Day parade. तो इंडिया का जो seventy two Republic Day parade हुआ था इसमें किस कंट्री की ट्राई सर्विस फोर्सेस ने भी पार्टिसिपेट किया था? श्रीलंका, भूटान, बांग्लादेश, नेपाल या वियतनाम। तो बांग्लादेश की जो फोर्सेस थी ट्राई सर्विस वो भी आई थी इस बार पार्टिसिपेट करने। अगर परेड देखा होगा तो ऑब्वियसली आपको पता होगा। नेक्स्ट है United Nation General Assembly adopted a resolution to. General Assembly जो है उन्होंने कौन सा रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया है इसमें से? Eliminate human trafficking, safeguard religious site, promote utilitarianism, eliminate female infanticide, promote legal abortion. तो इन्होंने जो रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया है वो है सेफगार्ड रिलीजियस साइट। अगर आप न्यूज़ थोड़ा बहुत भी देखते हो तो आपको पता होगा जो हमारी नेबरिंग कंट्री है, स्पेशली मैं पाकिस्तान का बोलूँ तो वहाँ पे हिंदू टेम्पल्स को काफ़ी ज़्यादा टारगेट किया जाता है, ठीक है, तोड़ दिया जाता है, पूजा वगैरह भी नहीं करने देती, ऐसे काफ़ी सारे जगह पे हैं, ठीक है। और ऐसा सिर्फ पाकिस्तान में नहीं होता, हमारी न्यूज़ में पाकिस्तान का ज़्यादा दिखाते हैं, पर ऐसा सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, काफ़ी सारी कंट्री में किया जाता है। तो ये जो रिलीजियस साइट्स हैं उनको कैसे सेव किया जाए इस पे काम करेगा यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली, ठीक है, इसलिए उन्होंने ये रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया है। सो ये था हमारा last fiftieth question. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने इससे काफ़ी कुछ सीखा होगा। अगर आपने साल भर भी करंट अफेयर नहीं पढ़ा है और जो मैं अभी आपको मंथली ये प्रोवाइड कर रही हूँ उसमें से भी देख लोगे तो आपकी काफ़ी हेल्प हो जाएगी। तो कम्प्लीटली देख लिया करो और उसके बाद अपने थोड़े बहुत नोट्स भी बना लिया करो कि लास्ट मिनट अगर क्विक रिवीजन करना पड़े तो वीडियो ना देखना पड़े फिर से आपको, और जो अपने नोट्स है उसी में से पढ़ लो आप। सो, अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना और चैनल पे अगर न्यू हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। Thanks for watching.